दोस्तों iQOO ने आज इंडियन मार्केट में अपने दो नए स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया जो कि काफ़ी ज़्यादा दमदार स्मार्टफोन है। तो आज के इस वीडियो में बात करना चाह रहा हूँ iQOO seven and iQOO seven Legend के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन यहाँ पे निकल कर आते हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको दोनों फोन के स्पेसिफिकेशन बताऊंगा, इसकी प्राइसिंग बताऊंगा कि इसकी प्राइसिंग इंडिया में क्या रखी गई है, आप इसे कहाँ से परचेज कर सकते हो वही बताऊंगा, और क्या आपको ये फोन लेना चाहिए या फिर नहीं वही बताऊंगा। इन टोटल सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक जुड़े रहिएगा। सो हाय गाइज, मैं सौरभ, आप देख रहे हैं आपका अपना channel. So without wasting any more time guys, let's get straight to the video. So दोस्तों देखिए, दोनों के स्पेसिफिकेशन जो है लगभग सेम है, जहां पे डिफरेंस होगा आपको पता चलूंगा कि इस स्मार्टफोन में है और इस स्मार्टफोन में है। वैसे मैं दोनों के स्पेक साथ में बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट सिक्स टू इंच का एक फुल एच डी प्लस वाला सुपर एमोलेड Display देखने को मिलता है, जहां पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा एंड थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको तेरह सौ निट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया एंड यहाँ पे प्रोटेक्शन की बात करें तो सामने की तरफ आपको स्कॉट सेंसेशन का प्रोटेक्शन दिया गया है। अभी जो स्कॉट सेंसेशन है यहाँ पे बोला जा रहा है कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास सिक्स से सिमिलर है। यहाँ पे सामने की तरफ आपको पंचोल स्टाइलिंग वाला Display दिया गया है, जहाँ पे आपको सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी Camera लगा कर दिया गया है। बैक की तरफ बात करें तो बैक की तरफ Camera डिपार्टमेंट में जो थोड़ा बहुत यहाँ पे चेंज करा गया है। iQOO seven में आपको देखने को मिलता है अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera, सेकेंडरी Camera देखने को मिलता है तेरह मेगापिक्सल का जो कि अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के साथ में आता है, एंड थर्ड Camera जो है दो मेगापिक्सल का मिलता है ब्लैक एंड व्हाइट वाला। वहीं पे iQOO seven Legend में आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी Camera मिलता है, तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिलता है एंड यहाँ पे थर्ड Camera जो है वो भी तेरह मेगापिक्सल का ही देखने को मिलता है पोर्ट्रेट लेंस वाला। तो यहाँ पे आपको iQOO seven में दो मेगापिक्सल का देखने को मिलता है थर्ड Camera, बट Legend में आपको तेरह मेगापिक्सल का थर्ड Camera देखने को मिलता है। एंड दोस्तों जो तेरह मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया गया उसी Camera की मदद से आप मैक्रो शॉट्स भी क्लिक कर सकेंगे। चौवालीस सौ एम एच की बैटरी दी गई है जो कि टाइप सी पोर्ट के साथ में आएगा एंड यहाँ पे आपको छियासठ वाट का फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हम चिपसेट की बात करें तो यहाँ पे iQOO seven में आपको दिया गया है Qualcomm की तरफ से Qualcomm का स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी, वहीं पे आपको iQOO seven Legend में दिया गया है स्नैपड्रैगन एट एटी एट। तो दोनों फ्लैगशिप लेवल के चिपसेट है एंड यहाँ पे आपको L P D D R five वाला रैम टाइप दिया गया and U F S three point one वाला चिपसेट दिया गया। तो दोनों के दोनों फोन जो है फाइव जी बन जाते हैं यहाँ पे, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। अब दोनों ही फोन में आपको three and half M jack देखने को नहीं मिलेगा। जो iQOO three था उस टाइम भी company three and half M jack remove कर रही थी, बट iQOO में प्रोवाइड कर रहा था three and half M jack, but दोनों ही फोन में आपको three and half M jack देखने को नहीं मिलने वाले हैं। यहाँ पे आपको इन Display फिंगरप्रिंट स्कैन देखने को मिल जाएगा, काफ़ी अच्छी बात है। एंड यहाँ पे आपको डुअल सिम का ही सपोर्ट देने को मिलेगा। यहाँ पे आपको एक्सटेंडेड स्टोरेज के लिए और जगह नहीं दिया गया है। यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर देखने को मिल जाएंगे। एंड दोस्तों ये स्मार्टफोन जो है Funtouch O S eleven point one पर रन करेगा जो कि एंड्रॉइड इलेवन पे बेस्ड होगा। ये तो होगी इसकी पूरी की पूरी स्पेसिफिकेशन की कहानी। अब चलिए हम बात कर लेते हैं इसके प्राइस, वेरिएंट्स एंड आप इसे कहां से परचेज कर सकते हो उसके बारे में। तो दोस्तों देखिए iQOO seven जो ये तीन वेरिएंट में लॉन्च करा गया है। जो इसका बेस वेरिएंट है वो निकल कर आता है eight G B RAM plus one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस रखा गया है इकतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। जो इसका दूसरा वेरिएंट है वो निकल कर आता है eight G B RAM plus two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस निकल कर आता है तैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। जो इसका सबसे हायर वेरिएंट है वो निकल कर आता है twelve G B RAM plus two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस निकल कर आता है पैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। मतलब iQOO seven का जो स्टार्टिंग प्राइस है eight plus one twenty eight का वो है बत्तीस हज़ार रुपये।
वहीं पे Legend की बात करें तो वहाँ पे आपको दो ही वेरिएंट देखने को मिलेंगे, जहाँ पे जो बेस वेरिएंट है वो निकल कर आता है eight G B RAM plus one twenty eight G B internal storage, जिसका प्राइस रखा गया है उनचालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, मतलब ऑलमोस्ट चालीस हज़ार रुपये। जो इसका हायर वेरिएंट है वो निकल कर आता है twelve G B RAM plus two fifty six G B internal storage, जिसका प्राइस निकल कर आता है तैंतालीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। तो यहाँ पे iqoo seven का प्राइसिंग आपको देखने को मिलता है बत्तीस हज़ार रुपये, वहीं पे Legend का देखने को मिलता है चालीस हज़ार रुपये बेस वेरिएंट का, दोनों आता है eight plus one twenty eight में। अब दोस्तों हम इसकी अवेलेबिलिटी की बात करें तो फर्स्ट मई से आप ये दोनों स्मार्टफोन को iQOO dot com मतलब iQOO का ऑफिशियल वेबसाइट और अमेजोन डॉट कॉम से परचेज कर सकते हैं। तो यही रही पूरी की पूरी कहानी iQOO seven and iQOO seven Legend की। अब बात आती है कि अगर आफ्टर सेल सर्विस की हम बात करें तो कौन एक्सेप्ट करेगा। तो देखिए iQOO के सर्विस सेंटर इंडिया में है नहीं, तो दोस्तों ऐसा iQOO ने खुद बोला है कि अब जो वीवो के सर्विस सेंटर वाले हैं वहाँ पे हम आपको आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड करेंगे। तो आपके फ़ोन में कोई भी दिक्कत आता है तो आप वीवो के सर्विस सेंटर में जाइए, वो रिपेयर कर कर दे देंगे। ऐसे कैसे पोको का फ़ोन जो है Xiaomi के सर्विस सेंटर में रिपेयर होता है ना, एम आई के सर्विस सेंटर में क्या लीजिए, वैसे ही अब iQOO का फ़ोन जो है वीवो के सर्विस सेंटर में रिपेयर होंगे। तो यही थी जानकारी जो आपको देना चाहता था। अब दोस्तों बात आती है कि क्या हमें ये फ़ोन लेना चाहिए, तो बिल्कुल बहुत अच्छा फ़ोन है, आपको ये स्मार्टफोन लेना चाहिए। अब यहाँ पे इसका कंपटीटर निकल कर आता है Mi eleven X and Mi eleven X Pro। तो देखिए मैं आपको बोलूँगा कि आप Mi eleven x या फिर iQOO seven में जो मन है वो ले सकते हैं, वहाँ पे डिपेंड करता है, ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है प्राइस का, दो हज़ार का डिफरेंस, तो आपको जो मन करता है आप वो ले सकते हैं। बट iQOO seven Legend और Mi eleven x Pro की बात करते हो, मैं आपको बोलूँगा कि आप iQOO seven Legend की तरफ ही जाएँ। और iQOO seven Legend मेरे ख्याल से थोड़ा बेटर है और Mi eleven x Pro से, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप iQOO seven Legend की तरफ देख सकते हैं। तो बस यही जानकारी जो मैं आपको देना चाहता था। तो बस दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक तो कीजिएगा कीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों आपको कोई क्वेश्चन या फिर ओपिनियन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ डालिए। तो दोस्तों मिलता हूँ आपसे ऐसे एक और वीडियो में। Till then have a great day and always keep smiling. Bye bye.